Sale हम सब के लिए इस शब्द के मायने बिल्कुल डिफरेंट हैं। आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये डिस्काउंट लेने का टाइम, ब्रांड्स और वेबसाइट के लिए होता है ये प्राइस बढ़ा के डिस्काउंट देकर अपनी सेल बढ़ाने का टाइम। लेकिन मेरे लिए होता है एक अच्छे प्रोडक्ट को अगर वो सही प्राइस पे मिल रहा हो उसे लेने का टाइम, चाहे उसके लिए मुझे फाइव सिक्स थाउजेंड रुपीज़ अपने बजट से ज़्यादा ही क्यों ना पे करने पड़े। पैसा आपका है, आपने बड़ी मेहनत से कमाया है। टीवीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, चॉइस सिर्फ आपकी है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel V M one. मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा Amazon Prime Day 2021 पे मिलने वाले टीवीज़ की डील और Offers के बारे में। दोस्तों, ये वीडियो मेरे बाकी सभी टीवी के वीडियो से बिल्कुल ही अलग होने वाला है और इसमें मैं आपको टीवीज़ की डिटेल स्पेसिफिकेशंस नहीं बताऊंगा। अगर आप डिटेल स्पेक्स जानना चाहते हैं तो मेरा किसी भी और टीवी का वीडियो को उठा के देख लें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको पैनल की details, picture quality, pros and cons पे फोकस करके आपको डील प्राइस बताऊंगा। मैं इस वीडियो के अंदर 50, 55 और 65 Inch के टीवीज़ को कवर करूंगा जो कि 70,000 रुपीस तक आते हैं। मैं उससे ऊपर के टीवीज़ को इस वीडियो के अंदर इंक्लूड नहीं कर रहा हूं। चॉइस आपकी है, पैसा आपका है, जो साइज आपको लेना है वो आप सोच समझ के देखिए और लीजिए। दोस्तों, हमेशा की तरह ये वीडियो भी किसी ब्रांड से स्पॉन्सर्ड नहीं है, क्योंकि हम इस चैनल पे किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाते। मैं आपको Amazon Prime Day के साथ साथ फ्लिपकार्ट की सेल की डील्स भी इस वीडियो में बताऊंगा। एज ऑलवेज दोस्तों, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इन सभी प्रोडक्ट्स के जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, मेरे अफिलिएट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। अगर आप उन्हें यूज़ करके अपनी परचेस करेंगे तो आपके प्राइस को चेंज करे बिना इस चैनल की बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। लेकिन उससे पहले भी आपको दो बातें और याद रखनी है। आप Amazon Prime Day Sale का फ़ायदा तब उठा सकते हैं जब आप एक प्राइम मेंबर हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले एक प्राइम मेंबरशिप लेनी चाहिए अगर आप एक प्राइम मेंबर नहीं हैं तो। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे पहला लिंक वो ही दिया है और दूसरा लिंक जो आपको मिलेगा वो है Amazon Prime Day की सारी डील्स का। उसमें आपको फ्लिपकार्ट की डील्स के भी लिंक मिलेंगे। आप उस लिस्ट को डाउनलोड करके एक साथ टीवी के अलावा बाकी सभी चीज़ों की डील्स के लिंक भी चेक कर सकते हैं। वो भी मेरे अफिलिएट लिंक्स हैं। उन्हें यूज़ करने पे आपके लिए प्राइस ज़रा सा भी चेंज नहीं होगा, लेकिन इस चैनल की फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा हेल्प होगी and I will be really grateful to you.
अब बात करते हैं 50 Inch साइज की, जिसमें आपको ज़्यादातर वीए पैनल ही देखने को मिलेंगे और prime day सेल पे मेरी इस साइज में एक पिक होगी, वो है LG का UM7290। इस टीवी के अंदर आपको 8 bit FRC VA D LED panel मिलता है और इसकी पीक HDR brightness चली जाती है 320 निट्स तक। मैंने आपको VA panel बोला है क्योंकि 7290 के अंदर जनरली आपको और LG के अंदर भी जनरली आपको एक IPS panel देखने को मिलता है, लेकिन 50 Inch साइज में आपको VA panel देखने को मिलता है। इस टीवी के अंदर आपको HDR10 Pro और HLG की सपोर्ट देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली HDR10 की भी सपोर्ट देखने को मिलेगी। इस टीवी की picture quality बहुत शानदार है। LG generally IPS panel produce करता है, लेकिन LG VA panel भी बनाता है और ये उन्हीं का बना हुआ VA panel है, which gives very good contrast and very good colours. LG के IPS panel के अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छा कॉन्ट्रास्ट देखने को नहीं मिलेगा because IPS panel की यही प्रॉपर्टी होती है, लेकिन VA panel में आपको बहुत शानदार कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है और इस टीवी के अंदर भी आपको वही मिलेगा। आपको अच्छे कलर्स देखने को मिलेंगे, अच्छा कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलेगा। इस टीवी के अंदर आपको वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और एक्स्ट्रा वन ईयर की पैनल वारंटी मिलेगी LG की तरफ से। 47,000 रुपीस का कॉस्ट कर रहा था ये prime day सेल से पहले, और अगर इसी प्राइस पे ये मिलता रहता तो शायद मैं आपको कभी भी ये टीवी रेकमेंड नहीं करता लेने के लिए इस प्राइस में। लेकिन prime day सेल पे अप्रॉक्सीमेटली आपको ये कॉस्ट करेगा 44,000 rupees including all the discounts that you can get. उस प्राइस पे ये वाकई बहुत शानदार टीवी है और बजट टीवी से ज़्यादा बेटर है। बात करते हैं इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। ये टीवी जैसे मैंने आपको बताया अच्छे कलर्स और डीप कॉन्ट्रास्ट के साथ आता है। LG के 2019 के सभी VA panel के टीवीज के अंदर ये ही पैनल यूज हुआ है बजट रेंज के, which is a very good thing. ये पैनल काफ़ी सक्सेसफुल है और ये यूज भी हुआ है एंड इसके कलर्स वगैरह भी बहुत अच्छे हैं। इस टीवी के अंदर आपको मैजिक रिमोट नहीं मिलता, ये एक कॉन है, लेकिन इसका एक प्रो भी है कि आप उसे 1000 से 1500 रुपीस का खरीद सकते हैं separately, which makes this TV a perfect smart TV with the magic remote. पहले मैजिक रिमोट की कॉस्ट 3000 रुपीस तक पहुंच चुकी थी, लेकिन अब इजीली 1000 रुपीस के अंदर या 1100 रुपीस के अंदर अवेलेबल है, ऑनलाइन भी मिलता है। अब बात करते हैं कुछ कॉन्स के बारे में। जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर आपको मैजिक रिमोट साथ में नहीं मिलता, this is one con. इस टीवी के अंदर आपको डॉल्बी विजन की सपोर्ट भी देखने को नहीं मिलेगी, this is another con. And the third con is HDMI 2.1 port आपको इस टीवी के अंदर देखने को नहीं मिलेगा।
रिमेंबर, अगर आपको HDMI 2.1 की सपोर्ट चाहिए तो आपको कोई लेटेस्ट टीवी लेना चाहिए। ये 2019 का मॉडल है, लेकिन मैं फिर भी आपको ये टीवी रेकमेंड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये टीवी अच्छा है। आपको LG की तरफ से सपोर्ट भी, स्पेयर पार्ट सपोर्ट भी इस टीवी की तरफ से देखने को मिलेगी। That is the reason that I am recommending you this TV. इस टीवी की ऑल्टरनेट ऑप्शन की बात करते हैं। अगर आप LG का ये टीवी नहीं लेना चाहते तो आप मोटोरोला ZX Pro ले सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का वो इस समय कॉस्ट कर रहा है, लेकिन आपको कैलकुलेशन करनी है कि थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में आपने मोटोरोला ZX Pro लेना है या फिर LG का UM7290 लेना है फिफ्टीन साइज में फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में। That is completely your call. दोनों में फ़र्क मैं आपको बता देता हूँ। दोनों में आपको VA पैनल मिलेंगे फिफ्टीन साइज में। दोनों के अंदर अप्रॉक्सीमेटली आपको ब्राइटनेस सिमिलर मिलेगी और दोनों में ही आपको सेम टाइप के कलर्स और कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलेगा। द मेन डिफरेंस इज कि मोटोरोला के अंदर आपको एक एडिशनल साउंड बार मिलेगी टीवी के साथ लगी हुई, जो कि ऑडियो क्वालिटी को एनहेंस करेगी, जबकि LG के अंदर आपको ऐसी साउंड बार नहीं मिलती। दूसरा सबसे बड़ा जो डिफरेंस है दोनों टीवीज़ में वो ये है कि LG के अंदर आपको वेब ओएस मिलता है, जबकि मोटोरोला के अंदर आपको एंड्रॉयड 10 OS देखने को मिलता है। Choice is completely yours. मैंने दोनों ही टीवीज़ के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इन दोनों को ही चेक करिए। 15 साइज के अंदर अगर आप थोड़ा सा और प्रीमियम टीवी लेना चाहते हैं तो इस prime day सेल पे आपके लिए एक और ऑप्शन है, और वो है सैमसंग का AUE 70 यानी क्रिस्टल प्रो मॉडल। इस टीवी के अंदर आपको 8 bit plus F R C V A E LED panel देखने को मिलता है, जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस जो मैंने खुद टेस्ट करी थी वो है 350 निट्स। इस टीवी के अंदर आपको एच डी आर टेन और एच एल जी की सपोर्ट देखने को मिलेगी और ये टीवी बहुत ही शानदार picture quality के साथ आता है। इसके ब्लैक्स और कलर्स बहुत ही शानदार हैं। मेरी अनबॉक्सिंग और रिव्यू के अंदर कई लोगों ने मुझसे पूछा कि इस टीवी में ब्लैक्स थोड़े से ज़्यादा हैं शायद। उनके लिए एक छोटा सा जवाब, मैं जो वीडियोस शूट करता हूँ वो फुल एच डी कैमरा से यूज़ होते हैं, शूट होते हैं। आपको फुल एच डी फुटेज देखने को मिलती है और बहुत अच्छी कैमरा सेटिंग्स नहीं हो पाती मुझसे। I am not a professional cinematographer. कुछ कैमरा सेटिंग्स की गड़बड़ी की वजह से आपको किसी किसी सीन के अंदर ज़्यादा अच्छे कलर्स दिखेंगे और किसी सीन में ख़राब कलर्स दिखेंगे। मेरे रिव्यू में टीवी के अंदर ये picture quality सेम रहती है and I can assure you कि इसकी picture quality काफ़ी अच्छी है।
इस टीवी के अंदर आपको सैमसंग देता है वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और एक्स्ट्रा वन ईयर की पैनल वारंटी। ये टीवी लॉन्च हुआ था कम प्राइस पे, इसके बाद उसका प्राइस बढ़ा और फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ हुआ फिफ्टी इंच साइज़ का, लेकिन prime day सेल पे आपको ये अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का कॉस्ट करेगा, इंक्लूडिंग ऑल द डिस्काउंट्स। इस प्राइस पे ये टीवी सही है क्योंकि यही इसका लॉन्च प्राइस भी था। इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स की बात करें जो मैं ऑलरेडी अपने रिव्यू में बता चुका हूं, लेकिन यहाँ फिर बताता हूं कि इसके अंदर आपको बहुत अच्छी picture quality देखने को मिलेगी, कलर्स अच्छे मिलेंगे, आपको डीप ब्लैक्स देखने को मिलेंगे एंड दिस इज फैंटास्टिक। हम एक टीवी खरीदते हैं अच्छी picture quality के लिए and this TV gives you that. इस टीवी के अंदर आपको H D M I two point one E A R C port भी मिलता है which is also very good, लेकिन देर आर सम कॉन्स। इस टीवी के अंदर आपको डॉल्बी विजन सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगी। इस टीवी के अंदर आपको टाइजन ओएस मिलेगा जो कि कुछ लोगों के लिए एक कॉन हो सकता है। आपके लिए है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन बताना मेरा फर्ज है। इस टीवी के अंदर आपको हॉटस्टार ऐप तो मिलती है, लेकिन उसमें आप 4K वीडियोस प्ले नहीं कर सकते। आप उसमें मैक्सिमम रेजोल्यूशन सिर्फ हॉटस्टार ऐप में फुल एच डी पे जा सकते हैं। इस टीवी की audio quality is not that fantastic, it is average. अगर आप एक बड़े टीवी को बड़े रूम में लगाना चाहते हैं और आप सोचते हैं कि पूरा रूम फिल हो जाएगा इसकी वॉल्यूम से, तो लेट मी टेल यू कि हंड्रेड वॉल्यूम पे करके किसी टीवी को नहीं देखा जा, जाना चाहिए। एक टीवी की मैक्सिमम वॉल्यूम होनी चाहिए सिक्सटी सेवेंटी, और उस वॉल्यूम पे ये वॉल इस टीवी की ऑडियो एवरेज है। आप अगर एक साउंड बार लेना चाहते हैं या ऑलरेडी आपके पास है और आप एक वीए पैनल का टीवी लेना चाहते हैं इस साइज में, then this is a fantastic TV. इस टीवी के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इसे ज़रूर चेक करिए। और अगर आप एक आईपीएस पैनल का टीवी लेना चाहते हैं in fifty inch size, then let me tell you बहुत लिमिटेड ऑप्शंस हैं, लेकिन मेरी ऑल्टरनेट ऑप्शन आपके लिए बेस्ट रहेगी, क्योंकि एलजी का नैनो 80 आपको prime day सेल पे अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ का कॉस्ट करेगा और ये एक बहुत शानदार प्राइस है इस टीवी का। इसके अंदर आपको बहुत शानदार आईपीएस पैनल देखने को मिलता है और उसके व्यूइंग एंगल्स बहुत शानदार हैं। Let me again remind you कि आपको एक आईपीएस पैनल का टीवी सिर्फ तब लेना चाहिए जब आपके रूम में ज़्यादा सनलाइट आती हो, ताकि इस टीवी के ब्लैक्स जो कि जनरली आपको ग्रे या फिर डार्क ब्लू कलर के दिखते हैं, एक कम लाइट वाले रूम में, धूप वाले रूम में वो आपको ब्लैक दिखने लगेंगे। And that is the property of any IPS panel.
एल जी नैनो 80 के लिंक्स भी आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप उसे भी ज़रूर चेक करिए। अब बढ़ते हैं 55 Inch बजट कैटेगरी के ऊपर और इस कैटेगरी के अंदर prime day सेल पे मेरी पिक रहेगी हाईसेंस टोर्नाडो टीवी। इस टीवी के अंदर आपको 8 bit plus F R C V A D LED panel देखने को मिलता है, जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस 400 nits तक चली जाती है और ये टीवी का पैनल सपोर्ट करता है H D R ten, H L G और डॉल्बी विजन को। ये वही पैनल है जो ए सेवन वन एफ यानी हाईसेंस के छोटे मॉडल के अंदर यूज़ करा गया है, या फिर V U cinema action TV के अंदर यूज़ करा गया है, या फिर Toshiba TV, V U premium TV या वी यू अल्ट्रा टीवी के अंदर यूज़ करा गया है। पैनल इज एब्सोल्युटली सेम। आपको वही शानदार picture quality मिलेगी, वही डीप कलर्स मिलेंगे, वही डार्क ब्लैक्स मिलेंगे एंड विविड कलर्स के साथ ये पैनल बहुत शानदार लगता है। द ओनली डिफरेंस इज कि इसके अंदर एक अटैच्ड साउंड बार है जो कि J B L hundred and two watt की साउंड बार है और इसके अंदर एक M E M C technology का सॉफ्टवेयर दिया गया है। वो सॉफ्टवेयर उतना अच्छा काम नहीं करता जितनी अच्छी पब्लिसिटी करी जाती है उसकी। ये एक नॉर्मल सॉफ्टवेयर है, एम ई एम सी की तरह काम करने की कोशिश करता है, लेकिन मोशन ब्लर में मुझे नहीं लगता कि मोर देन 10 टू 20% का फ़र्क आपको देखने को मिलेगा and that is not noticeable. But picture quality wise this TV is brilliant, this is a fantastic TV. आप इसे कंसिडर करिए अगर आपको अच्छी picture quality चाहिए हो और आपके पास एक साउंड बार ना हो। हाईसेंस आपको इस पे देता है 1 ईयर की प्रोडक्ट वारंटी। आई रिमेंबर जब मैंने इस टीवी की अनबॉक्सिंग करी थी तो मुझे हाईसेंस टीवी ने ये बोला था कि इस टीवी का प्राइस 45,000 रुपीज़ रखा गया है, लेकिन हम अश्योर करते हैं कि पूरे साल इस टीवी का प्राइस बढ़ेगा नहीं। इस टीवी को आप 50,000 रुपीज़ का देख रहे थे prime day से पहले, लेकिन इस समय आपको ये 47,000 रुपीज़ का कॉस्ट कर सकता है, जो मेरे हिसाब से एक सही प्राइस है इस टीवी का, क्योंकि सभी चीज़ों के प्राइस बढ़ चुके हैं और हाईसेंस टीवी का अगर 2000 रुपीज़ प्राइस बढ़ता है तो इट इज़ ओके। ये टीवी आप तब कंसिडर करिए जब आपके पास एक साउंड बार नहीं है और आपने लेनी भी नहीं है। अगर आपके पास एक साउंड बार है या फिर आप लेने वाले हैं तो फिर इस टीवी को बिल्कुल मत लीजिए। फिर आप लीजिए हाईसेंस का ए सेवन वन एफ, इसका छोटा मॉडल, आपको सेम picture quality मिलेगी। ऑलवेज रिमेंबर, मैं हमेशा एक ही बात कहता हूं, टीवी सिर्फ देखने के लिए होता है, ऑडियो आपको बहुत अच्छी किसी भी टीवी से नहीं मिलेगी और आप ऑडियो को एक्सटर्नली एनहेंस कर सकते हैं। picture quality को आप कुछ भी करके एनहेंस नहीं कर सकते। आपका 90% फोकस होना चाहिए picture quality में टीवी की।
That is what I wanted to say. अब इसके कॉन्स की बात करते हैं। एज मैंने आपको Hisense A seven one F के कॉन्स बताए थे, वही सेम कॉन्स इस टीवी के भी हैं। No H D M I two point one E A R C port in this TV, और इस टीवी के अंदर एंड्रॉयड नाइन ओ एस आता है जो कि अपग्रेड करने का कोई वादा हाईसेंस नहीं करता। If this is not a con for you, और अगर आपके पास एक साउंड बार नहीं है और आप नहीं लेने वाले हैं, तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, वेट किस बात की है, इसे ज़रूर चेक करिए। और अगर आप एक वीए नहीं आईपीएस पैनल का टीवी लेना चाहते हैं तो आपके लिए मेरी ऑल्टरनेट ऑप्शन है, और वो is none other than LG का U M seven two nine zero. Once again I am telling you this is a fantastic TV. ये बहुत शानदार टीवी है और बहुत ही कम प्राइस पे मिल रहा है। सभी टीवीज के प्राइस बढ़े, लेकिन मैं इसे पिछले एक साल से इस ही प्राइस पे देख रहा हूं हर सेल में। आपको 55 Inch का L G U M seven two nine zero fifty thousand rupees का कॉस्ट करेगा। उसमें आपको एक बहुत शानदार I P S panel देखने को मिलता है। आप उसे तब लीजिए जब आपने किसी धूप वाले रूम में या फिर ऐसे रूम में जहां बहुत ज़्यादा लाइट आती हो वहां पे टीवी लगाना है, या फिर आपको वाइडर व्यूइंग एंगल्स अपने टीवी से चाहिए। बहुत शानदार टीवी है। वन थाउजेंड या ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के बीच में आपको मैजिक रिमोट अलग से मिलेगा, आप उसे खरीद के इसे प्रॉपर स्मार्ट टीवी बना सकते हैं। हर वो फीचर इस टीवी के अंदर है जो आपको एक स्मार्ट टीवी में चाहिए, सिवाय एक एंड्रॉयड ओएस के। अगर आप उसे नहीं ढूंढ रहे then this is the TV that you are looking for. इन दोनों के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इसे ज़रूर चेक करिए। और हाँ, इन दोनों के लिंक्स आपको मेरी prime day deals की लिस्ट में भी मिलेंगे। अगर आपका बजट 55 Inch के लिए थोड़ा सा ज़्यादा है, let's say sixty thousand rupees, और आप एक हाईसेंस टॉर्नेडो से ज़्यादा अच्छा टीवी खरीदना चाह रहे हैं, तो ये है आपके लिए TV prime day sale के अंदर। Actually not prime day sale, क्योंकि ये टीवी सिर्फ फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। मैं बात कर रहा हूं मी क्यूलेड टीवी की। इस टीवी के अंदर आपको eight bit plus F R C, V A, D LED, Q LED panel देखने को मिलता है, जिसकी पीक एच डी आर ब्राइटनेस चली जाती है 350 निट्स तक। इस टीवी के पैनल में आपको मिलेगी H D R ten, H L G और डॉल्बी विजन की सपोर्ट, और इसके अंदर आपको forty five hundred is to one की कॉन्ट्रास्ट रेशो भी देखने को मिलेगी, विच इज़ गुड. इस टीवी के अंदर आपको बहुत शानदार picture quality देखने को मिलेगी, एक्चुअली में विविड कलर्स देखने को मिलेंगे।
मैंने अपना स्टैंड आज तक इस टीवी पे कभी भी चेंज नहीं किया। मेरे हिसाब से picture quality इस टीवी की काफ़ी अच्छी है, लेकिन ब्राइटनेस मुझे क्यूलेड टीवी होने के बाद थोड़ी सी कम लगी। 350 निट्स वैसे किसी भी टीवी के अंदर होती है तो मैं उस टीवी को अच्छा ही कहता हूँ इन दी बजट सेगमेंट। लेकिन एक क्यूलेड फिल्टर लगने के बाद 350 निट्स से अगर थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइटनेस होती तो शायद मैं इस टीवी को एंडोर्स भी करता, क्योंकि ये टीवी काफ़ी अच्छा है, इसके कलर्स बहुत ज़्यादा अच्छे और विविड हैं। Xiaomi आपको इस पे देता है वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी और एक्स्ट्रा वन ईयर की panel warranty. Less than fifty five thousand rupees ये टीवी लॉन्च हुआ था, लेकिन धीरे धीरे इसकी कॉस्ट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ तक पहुंच चुकी थी। लेकिन prime day सेल के दौरान, एक्चुअली सॉरी, फ्लिपकार्ट सेल के दौरान आपको ये TV fifty six thousand five hundred rupees के आसपास कॉस्ट करेगा और उस पर शायद आपको कुछ और डिस्काउंट्स भी मिल सकें और ये डील बहुत शानदार होगी। इस टीवी के प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। प्रोज मैं आपको कई बता चुका हूं, लेकिन फिर से थोड़े से बताता हूं। इसमें आपको बहुत शानदार कलर्स देखने को मिलेंगे, विविड कलर्स, अच्छी picture quality देखने को मिलेगी, H D M I two point one E A R C port भी देखने को मिलेगा, which is very good in any TV that you are buying today. अब कॉन्स की बात करते हैं। हमेशा से डे वन से मुझे इस टीवी के अंदर एक येलोइश टिंट लगा है picture quality में। मेरे लिए, सिर्फ मेरे पर्सनल ओपिनियन के हिसाब से, नेचुरल कलर प्रोफाइल होनी चाहिए किसी भी टीवी की। येलोइश, ग्रीनिश, ब्लूइश ऐसी पिक्चर प्रोफाइल नहीं होनी चाहिए। 90% लोगों को ये येलो टिंट नज़र भी नहीं आएगा, and I am aware of this fact, लेकिन मेरा बताना फ़र्ज़ है और आपको पता तो होना ही चाहिए। This is a very good TV otherwise, और इसके अंदर आपको ओएस भी बहुत अच्छा और स्मूथ लैग फ्री देखने को मिलता है। बट एक कॉन जो मैं और भूल गया वो आपको बताता हूँ। इसके अंदर रियलिटी फ्लो नाम की M E M C technology use करी गई है, जो Xiaomi बहुत पब्लिसाइज करता है, जो मेरे हिसाब से is nothing, because this is a software based M E M C, और इससे आपको कोई सिग्निफिकेंट मोशन ब्लर के अंदर ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। But this is not a very major con. Budget range के अंदर हर TV software based M E M C ही यूज करता है, लीविंग अपार्ट सोनी, जो प्रॉपर एम ई एम सी के लिए चिप लगाते हैं।
But this TV is really good. अगर आप इस टीवी को कंसिडर नहीं करना चाहते और एक ऑल्टरनेट ऑप्शन चाहते हैं, then comes Samsung A U E seventy यानी crystal pro TV. Cost approximately same ही रहेगी दोनों टीवीज़ की 55 Inch मॉडल की। picture quality के अंदर थोड़ा सा फ़र्क अब ये रहेगा कि मी क्यूलेड के अंदर आपको ज़्यादा विविड कलर्स देखने को मिलेंगे और सैमसंग के अंदर थोड़े से कम विविड कलर्स होंगे। सिर्फ ये डिफरेंस है। अदरवाइज दोनों के अंदर E A R C port आपको मिलेगा और दोनों के कलर्स और ब्लैक्स बहुत शानदार हैं। आपकी चॉइस है आपने कौन सा टीवी लेना है। प्राइस अप्रॉक्सीमेटली सेम है दोनों टीवीज़ का और दोनों ही टीवीज़ के लिंक्स जो कि मेरे एफिलिएट लिंक्स हैं मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं और prime day deals लिस्ट में भी दिए हैं। आप इन्हें ज़रूर चेक करिए। 65 Inch के अंदर मैं आपको सिर्फ एक ही टीवी और उसकी ऑल्टरनेट ऑप्शन रेकमेंड करूंगा, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले इस वीडियो में बताया था कि मैं इस वीडियो के अंदर सिर्फ 70,000 रुपीज़ तक के टीवीज़ को ही कवर करूंगा और इस प्राइस कैटेगरी के अंदर prime day पे मेरी पिक है VU cinema action TV. अगर इस टाइम तक, जब तक आप ये वीडियो देखेंगे तब तक हाईसेंस टोर्नाडो 65 Inch लॉन्च हो गया तो वो और VU action TV दोनों बिल्कुल सेम टीवीज होने वाले हैं और इन दोनों में से आपको जो सस्ता मिले आप वो लीजिए, क्योंकि दोनों में कोई भी फर्क नहीं होगा। VU action TV के अंदर आपको मिलता है 8 bit plus F R C V A D LED panel, जिसकी peak H D R brightness company claim करती है 500 निट्स। मैंने इस टीवी को चेक ज़रूर किया है लेकिन टेस्ट नहीं किया, ब्राइटनेस टेस्ट नहीं करी। I think आपको पता तो होना ही चाहिए, लेकिन कंपनी अगर क्लेम करती है तो वो गलत क्लेम नहीं करती। 500 निट्स बहुत शानदार ब्राइटनेस होती है और इसमें आपको H D R ten, H L G और डॉल्बी विजन की सपोर्ट मिलेगी और Dolby Vision content with 500 nits देखने का मज़ा ही कुछ और होता है, because आपको बहुत शानदार कलर्स और डीप ब्लैक्स देखने को मिलते हैं। इसकी picture quality के अंदर मैं कोई भी कमी नहीं निकाल सकता। There is no problem in the picture quality only. VU आपको देता है 3 इयर्स की प्रोडक्ट वारंटी इस टीवी पे। 70,000 रुपीज़ का लॉन्च हुआ था VU action TV, लेकिन बढ़ के इसका प्राइस 72,500 रुपीज़ तक पहुंच गया था। लेकिन prime day सेल पे आप इसे खरीद पाएंगे अप्रॉक्सीमेटली 68,000 रुपीज़ का, जो कि एक अच्छा प्राइस है इस टीवी का विद 3 ईयर वारंटी। अगर हाईसेंस टॉर्नेडो 65 Inch इस समय तक लॉन्च हो गया तो आप ध्यान से उसकी भी Offers और प्राइस चेक करें और आपको जो सस्ता मिले आप वो टीवी खरीदें, क्योंकि दोनों टीवीज़ बिल्कुल सेम हैं। These are the pros of this TV. दोनों बिल्कुल सेम टीवीज़ हैं, बहुत शानदार picture quality के साथ आते हैं, अच्छे कलर्स और डीप ब्लैक्स देखने को मिलते हैं। Now let's talk about cons.
इसमें जो एम ई एम सी फीचर दिया गया है that is actually a marketing gimmick according to me. वो सॉफ्टवेयर बेस्ड एम ई एम सी है और उससे मोशन ब्लर के अंदर 65 Inch पैनल में आपको कोई भी रिडक्शन देखने को नहीं मिलेगी। This is somewhat a concern अगर आप ज़्यादा स्पोर्ट्स देखते हैं अपने टीवी पे। और दूसरा कॉन इस टीवी का ये है कि आपको H D M I two point one E A R C port इस टीवी के अंदर नहीं मिलता। That is a big disappointment क्योंकि आप सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ अप्रॉक्सीमेटली एक टीवी पे खर्च कर रहे हैं 2021 में और आपको H D M I two point one E A R C port देखने को नहीं मिल रहा। Very disappointing, but you can not do anything क्योंकि इस रेंज में और कोई टीवी ऐसा है ही नहीं जिसमें आपको H D M I two point one port मिले। अब इसके ऑल्टरनेट ऑप्शन की बात करते हैं और वो है नोकिया टीवी। मैं इसे नंबर वन पे कभी भी नहीं रख सकता नोकिया टीवी को। द ओनली रीज़न इज कि इसका प्राइस इतना ज़्यादा वेरी करता है दैट इट हर्ट्स मी। मैं आज अगर आपको रेकमेंड कर रहा हूं तो इसका प्राइस है अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और हो सकता है कल इसका प्राइस फिफ्टी फाइव थाउजेंड भी हो जाए और हो सकता है परसों इसका प्राइस सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो जाए। The price of this particular model is so unpredictable. But all said and done, the TV is good. Nokia TV भी अच्छा है, उसमें आपको 425 निट्स की पीक एच डी आर ब्राइटनेस मिलती है। कलर्स उतने अच्छे नहीं हैं जितने आपको व्यू के अंदर मिलेंगे या फिर हाईसेंस के अंदर मिलेंगे, और ये मेरा स्टांस हमेशा से है। मैं हाईसेंस के कलर्स को ज़्यादा बेटर मानता हूँ नोकिया के कलर्स से या फिर मोटोरोला के कलर्स से, लेकिन चॉइस इज योर्स। आपको देखना है कि आपको कौन सा ज़्यादा टीवी अपील करता है। मैंने सभी टीवीज़ के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, अपनी टीवी लिस्ट में भी दिए हैं और prime day deals की लिस्ट में भी दिए हैं। आप अगर उन्हें यूज़ करेंगे तो इस चैनल की बहुत ज़्यादा मदद होगी, जैसे मैंने आपको पहले बताया। दोस्तों भूलिएगा मत कि prime day की सारी डील्स मैंने prime day लिस्ट में डाली हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। उस लिस्ट को डाउनलोड करके आप वो सारी डील्स डायरेक्टली चेक कर सकते हैं। और कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में। और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं prime day पे किसी भी परचेज से रिलेटेड, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपका जवाब 24 आवर्स के अंदर दूंगा ही दूंगा, ताकि आप उस डिस्काउंट को मिस ना करें और आप अपना मनचाहा प्रोडक्ट खरीद पाएँ। और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.